बिजनेस ओनर्स के साथ पाप मेरी यूटूब पे एक ये सिरीज है जिसको आप या तो देख चुके होगे और नहीं देख चुके तो ज़रूर देखिए उसमें से मैंने एक पाप जहाँ पे डिस्कुस किया था मैं यहाँ पे आज दुबई में हूँ आप यहाँ पे मेरे पीछे देख सकते हैं यह एट्लांट इस दपाम यह दुनिया का बहुत महेंगा होटल है मैं मुझे ऐसा लगता है कि दुनिया के पाच महेंगे टॉप आयू कॉस्ट्लियस होटल में से एक होगा सेवन स्टार होटल है और आज हम यहाँ पे आया है महाबिस की कॉनफरेंस के लिए आएम एक्स्ट्लोरिंग वाटर दे पॉसिबिलिटीस फॉर मी एस वेल आज माय क्लाइट्स इन दुबई यहाँ पे आप देखें दुबई का नजर आपको देखेगा इधर स्विंग पूल भी है इस एन अल्ट्रा लक्जरी अल्ट्रा लक्जरी होटल और यहाँ पे मैं एक्स्ट्लोर कर रहा हूँ यहाँ पे लगबग दुबई के साड़े 600 बिजनेस ओनर्स है दुबई और भारत के दोनों के साड़े 600 बिजनेस ओनर्स है और इन बिजनेस ओनर्स के साथ में कनेक्ट होके क्या-क्या संभाव नाए है पॉसिबिलिटी है मैं यहाँ पे एक्स्प्लोर कर रहा है अब इसमें आगे क्या होगा आगे बहुत सारी चीज़े हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है दोनों चीज़े हो सकती है मैंने उस वीडियो में आप तो समझाया था Business Owners के पाप में 7 वाला जो सीरीस था है मेरा 7 वाला जो लेक्चर था उसमें समझाया था कि 10 में से 9 चीज़े जो आप नहीं करते हैं जो आप एक्स्प्लोर करते हैं उस 10 में से 9 चीज़े फेल होने की संभावना होती है अब आप आप पैसा देंगे समय देंगे लेकिन 10 में से 9 चीज़े काम नहीं करेगी यह ऐसा होता ही है लेकिन एक चीज अगर आपके उसमें से काम कर गई तो वो चीज बहुत बड़ी चीज आपके लिए हो सकती है So I am trying, I am exploring and I am also suggesting all of you to explore and try Give a try, try to explore something new इसके बहुत सारे फायदे होते उसमें से एक फायदा तो मैं आपको बता दू हमारे सोचने का तरीका बदल जाता है हम जिस तरह से पहले सोचते थे और ये सारी चीज़े explore करने के बाद सोचना शुरू करते है वो सोचने का तरीका हमारा पूरी तरह से बदल जाता है और किसी भी बदलाओं की शुरुवात हमारी जिन्दगी में सबसे पहले यहां से होती है सोच बदलो, दुनिया बदलो Thank you